हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical India SMMK में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे nsp के बारे में, यानी कि national scholarship portal के बारे में। जैसा कि आपको पता है nsp का पेमेंट काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स का नहीं आया है अभी भी, तो उन सभी स्टूडेंट्स को एक गुड न्यूज़ देनी है और वो गुड न्यूज़ ये है, nsp का पेमेंट आना स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना, यानी कि national scholarship portal का जो पेमेंट है वो Bank account में क्रेडिट होना स्टार्ट हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में हम इसी के बारे में बात करेंगे, आपको लाइव प्रूफ दिखाएंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आपने nsp का फॉर्म फिल कर रखा है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पर न्यू हैं तो इस रेड आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस बेल आइकन को दबा लीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा नेक्स्ट टाइम जब भी हम वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम आपको बिल्कुल लाइव दिखाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और वहाँ पे सर्च कर लेना है लेटेस्ट भर्ती डॉट इन। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप लोग वहाँ से भी जा सकते हैं और डायरेक्ट क्रोम ब्राउज़र पर भी सर्च कर सकते हैं लेटेस्ट भर्ती डॉट इन। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर पहुंचेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, जहां पर आपको नीचे आ जाना है। आपको simply national scholarship status check bank पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप एक न्यू पेज पर पहुंच जाएंगे, जहां से आपको डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेनी है। हम यहां से डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेते हैं और उसके बाद आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है। जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप तीन से चार लिंक्स देख सकेंगे, जहाँ पे आपको सिंपली चेक scholarship बैंक के आगे जो क्लिक here लिखा है आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप एक न्यू पेज पर पहुंच जाएंगे, जहां पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहां पर आप लोग अपना nsp का पेमेंट चेक कर सकते हैं। यहां पे आप लोग दो तरह से पेमेंट चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोग अपना Bank account नंबर और बैंक की नेम के थ्रू चेक कर सकते हैं, प्लस यहाँ पर आप लोग nsp की आईडी के थ्रू भी चेक कर सकते हैं, यानी कि national scholarship portal की जो आईडी होती है वो आपको सिंपली यहाँ पर डालनी है और कैप्चा कोड डाल के जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करेंगे जो आपका पीएफएमएस का स्टेटस है, आपका scholarship का स्टेटस है, वो यहाँ पर शो हो जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि आपकी scholarship आई है या नहीं। तो मैं यहाँ पे डिटेल्स फिल करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि क्या स्टेटस है। ये प्राइवेट डेटा है, मैं आपको ये नहीं दिखा सकता, तो इसलिए मैं वीडियो पॉज करता हूँ और उसके बाद आपको स्टेटस दिखाता हूँ कि क्या स्टेटस है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो स्टेटस है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ इनका कितना अमाउंट आया है। यहाँ पे आप लोग अमाउंट देख सकते हैं, पच्चीस हज़ार रुपये का अमाउंट आया है। और यहाँ पे आप लोग देख लिए स्टेटस, यहाँ पे स्टेटस दिखा रहा है under processing with bank for payment, यानी कि ये अपडेट हो जाएगा। मगर यहाँ पे जो बैंक ट्रांजैक्शन डेट है और क्रेडिट डेट है वो यहाँ पर अपडेट हो चुकी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं क्रेडिट डेट और बैंक ट्रांजैक्शन डेट में 27 अप्रैल 2020 यहाँ पे शो हो रहा है, यानी कि जो इनकी scholarship है वो 27 अप्रैल 2020 को इनके Bank account में क्रेडिट हो चुकी है। तो आप लोग अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। अगर आपका मोबाइल नंबर बैंक में लिंक है तो शायद आपके पास मैसेज भी आ गया होगा अमाउंट का, अदरवाइज़ अगर नहीं आया तो आप लोग बैंक जाकर अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, पासबुक को प्रिंट करा लिए और आप लोग चेक कर लिए कि आपका जो nsp का पेमेंट है वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हुआ है या नहीं। और जिन स्टूडेंट्स का अभी भी अंडर प्रोसेसिंग बैंक दिखा रहा है और zero one slash zero one slash triple zero one date दिखा रहा है तो वो लोग वेट कर लिए, दो से तीन दिन में उनका भी पेमेंट बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो आप लोगों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका अभी तक नहीं आया तो आप लोग वेट कर लिए, तीन से चार दिन में आपका भी बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सत्ताईस अप्रैल 2020 को इनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो चुका है। ये जो स्टूडेंट हैं ये हैं माइनॉरिटी कैंडिडेट और इन्होंने जो फॉर्म फिल किया था वो फिल किया था nsp का, यानी कि national scholarship portal का, और इनका जो अमाउंट है वो बैंक अकाउंट में इनके क्रेडिट हो चुका है। सो फ्रेंड्स, आई थिंक आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी और अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। Instagram पर फॉलो नहीं कर रखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में Instagram का, वहाँ जाके वहाँ पे भी कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा। Thank you friends, have a nice day.